दादनगर हवेली मेडिकल कोलेज नी मंजूरी मढ़्या पची MBBS प्रवेस प्रक्रिया सत्या विश्युन्ती शरू करवा माँ छे चमा नेट्रे यूजी कौलिफाइड विध्यार्थियों BBS प्रथम वर्षमा प्रवेस माटे उनलाइन अप्लाई करवानू रह छे 2020 के लिए एड्मिशन प्रोसेस की घोश्टा कर दीगी है पहली जुलाई तक ये शुरू रहेगी सब बच्चे जो भी MBBS एड्मिशन लेना चाहते हैं उन्हें ऑनलाइन भरना पड़ेगा जिसमें दमन्द्यू और दातर नगर अवली के जितने भी बच्चे हैं और All India में जो कोटा से आना चाहते हैं जो All India फोर प्रियाटी है हमारी उस सीट्स में कोजगार्ड के एक सर्विसमें जो मिल्टरी में काम करते हैं ये सब कैटिकरीज के लिए application हमने invite किया है बर online application है आपको online PIN खरीदी आपड़ेगा और PIN से PIN ICAC bank में available है और online भी available है और offline भी available है फिर document verification 28 जून से 2 जूलाई तक होगा Online Consent for Participation in First Round of Counseling 8 July को होगा और वो 11 July तिक चलेगा Declaration of First List of Selected Candidates जो पहली सुची होगी वो 13 July को प्रकाशित की जाएगी जो 13 July को प्रकाशित की जाएगी उनको 14 से 16 July के अंदर उन्हें रिपोर्ट करना होगा और वो First Round Counseling के लिए हाजित होजाएंगे फिर Second Round का Online Consent होगा 14 से 17 फिर उसका Result होगा 19 जुलाई को फिर अगेन उनका Reporting for Confirmation of Admission वो 20 से 23 जुलाई 2019 होगा फिर उनको Online Consent फिर मौपा पराउंड 20 से 24 जुलाई के अंदर होगा और लास्ट मौपा पराउंड 27 से 29 जुलाई होगा और First August से हम Classes शुरू कर देंगे कि डेट्स सब्जेक्टिव है ऐस पर requirement आगे पीछे भी हो सकते हैं क्योंकि मौपा पराउंड के लिए जो सीट्स सेंट्र सीट्स जो 15 परसंट हमने दिया अगर वो नहीं भरतें तो महां से जब लेट रहेगा उसके बाद ही मौपा पराउंड कर सकते हैं और फिर भी हमने tentative date दिया है और इस schedule से हम आगे बढ़ेंगे सबसे यही निवेदन है कि जल्दी से जल्दी पिन ले ले वैसे हमने कई सारे help centers एक तो help center हमने medical college में खोला है अगर किसी बच्चे को form भरने में तकलीफ होती है वो direct medical college जो साइली में है वहाँ पे चले जाएं और वहाँ भी वो भरके देंगे और कल से हमने हमारे primary health centers और community health centers अप्रेसिक hospital और जो हमारे community health workers जो सब्सेंटर में पोस्टेटें दमन में और जादरने अगरली में वो कल से ये बच्चों को वहाँ भी form अगर भरने में तकलीफ होगा वो इनको मदद करेंगे form भरने के लिए तो ऐसे कि उनको सिल्वासा ही नहीं आना पड़ेगा अपने गाओं में भी नजदी के पीएटसी में या सब्सेंटर में वो जाके पूछ सकते हैं कैसे हम परना है वहाँ से जरूर हमें देगा